एचडीएफसी की बात करें तो आरबीआई की हरी झंडी के बाद hdfc life को बड़ी राहत मिलती हुई दिखी है। स्टॉक आज भरपूर एक्शन में। क्या है पूरी खबर, क्यों hdfc life इतना जोर से उछला है, आइए पूरी डिटेल्स समझ लीजिए। नूपुर हमारे साथ है बताने के लिए। नूपुर बताएं।
बिल्कुल सर, hdfc life के लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है क्योंकि जो मर्ज्ड एंटिटी है वो अपना हिस्सा बढ़ा सकती है इस इंश्योरेंस इंश्योरेंस आर्म में। पहले जो नियम था उसके अकॉर्डिंग सिर्फ 30 परसेंट की हिस्सेदारी हो सकती थी एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक दोनों की मिला के hdfc life में, उसे अब बढ़ा दिया गया है। आरबीआई ने उसे मंजूरी दे दी है, उसे 50 परसेंट से ज़्यादा तक की मंजूरी अब मिलती हुई नजर आ रही है। ये hdfc life के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है क्योंकि अगर आप प्रेजेंट शेयर होल्डिंग देखेंगे तो एचडीएफसी लिमिटेड और एचडीएफसी बैंक की जो मर्ज्ड एंटिटी उसकी total share holding HDFC life में करीबन 48.65% के आसपास की है। अगर ये नियम नहीं रिवाइज़ किए गए होते और 30 परसेंट की लिमिट रखी कंटिन्यू रहती तो एक बड़ा स्टेक सेल का ओवरहैंग hdfc life के ऊपर बना हुआ था, क्योंकि उसे 30 परसेंट लाने के लिए करीबन साढ़े अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा का stake sale HDFC life में होता एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक की तरफ से। अब वो ओवरहैंग जो था वो ख़त्म हो चुका है। इनफैक्ट जो मर्ज्ड एंटिटी है वो अपना हिस्सा बढ़ा सकती है, forty eight point, forty eight point six five से बढ़ाकर फिफ्टी परसेंट भी करेगी तो वन पॉइंट थ्री फाइव से ज़्यादा हिस्सा बढ़ेगा, तो वो एक पॉजिटिव चीज़ है। तो जो बड़ा ओवरहैंग था स्टेक सेल का वो अब hdfc life से हट चुका है और जो अंडर परफॉर्मेंस हमने पिछले साल स्टॉक में देखी थी इस रीज़न की वजह से, उस पर एक क्लैरिटी आती हुई नज़र आई है।
तो अब इन्हें हिस्सेदारी नहीं बेचनी पड़ेगी, ये क्लियर हो गया है।
नहीं बेचनी पड़ेगी।
और कितनी है अभी मौजूदा अगर आप देखें कंबाइंड हिस्सेदारी कितनी आती
कंबाइंड हिस्सेदारी फ़िलहाल 48.65% है।
हम्म
अगर ये नियम नहीं आता या ये मंजूरी नहीं मिलती तो 30 पे लाना पड़ता, तो करीबन 18 परसेंट से ज़्यादा स्टेक ओवरहैंग पे था कि ये बिकेगा।
हम्म हम्म बिकवाली का हम्म।
हाँ बिकेगा,
और क्योंकि अभी कहा है कि आप 50 परसेंट से ज़्यादा रख सकते हैं तो संभावना भी है कि आगे अपनी हिस्सेदारी बढ़ा लें।
बढ़ा सकते हैं। अगर 50 भी करते तो 1.35 परसेंट तो बढ़ ही सकती है, रूम तो बनता ही है।
रूम बनता है। ओके, तो बड़ा डेवलपमेंट आया है, घटानी नहीं पड़ेगी बल्कि ऐसा हो सकता है कि अगर चाहें तो बढ़ा भी लें,
बढ़ जाए बिल्कुल, वो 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 रूम मिल रहा है एक्चुअली और प्रेशर खत्म हो रहा है, ये एक बड़ा पॉजिटिव।
रूम मिल रहा है। हम्म
और वैसे भी लगभग लगभग इनकी हिस्सेदारी पहुंच ही चुकी है थ्रेशोल्ड लिमिट तक, है ही पहुंच क्योंकि है ही वो, सो इसलिए अब बड़ा इनके लिए स्कोप बनता है,
हम्म हाँ है आसपास।
सर पहले 50 के ऊपर चली गई थी लेकिन फिर उसे कम किया कम किया गया तो अभी 48 पे है, तो अब पॉसिबल है कि 50 तक तो लेके ही जाएंगे ही जाएंगे।
कम किया गया। हम्म, तो आराम से कम से कम उतना तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और देखते हैं let's see क्या होता है।
चलिए, डर चला गया वो।